ये देखिए कितनी बढ़िया मिठाई बनकर तैयार हुई है, एकदम Bombay Karachi Halwa के जैसी, और कितनी बढ़िया एकदम परफेक्ट शाइनी और लंबे टाइम तक चलने वाली एकदम बढ़िया angoor ki mithai बनकर तैयार हुई है। Hello guys, welcome to my channel Madhu's kitchen में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं angoor ki mithai एकदम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ। तो यहाँ पर मिठाई बनाने के लिए मैंने आधा किलो अंगूर लिए हैं। आजकल बहुत ही मीठे अंगूर मार्केट में मिल रहे हैं और हाँ, अगर आपके अंगूर थोड़े खट्टे भी हों तो ज़्यादा परेशान ना हो, इसके टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो चलिए अब हम इनको धो लेते हैं। पहले हम इनको डंठल से अलग कर लेंगे, उसके बाद हम इनको अच्छे से वॉश करेंगे और जो कोई अंगूर अगर इसमें ख़राब हो तो उसको एक साइड को निकाल देंगे। सारे अंगूरों को देखिए हम इस तरीके से अलग कर लेंगे गुच्छे से। और यहाँ पर मैंने सारे अंगूरों को अच्छे से वॉश कर लिया है और वॉश करने के बाद इनको अच्छे से पीस लिया है मिक्सी के जार में। आप चाहें तो थोड़ा सा पानी डालकर इनको पीस सकते हैं, इससे आराम से पीस जाते हैं। और अब देखिए एक छलनी की हेल्प से हम सारे जूस को इस तरीके से छान लेंगे। थोड़ा थोड़ा जूस हम छलनी में डालेंगे और ये देखिए इस तरीके से स्पून से चलाते हुए हम इसको छान लेंगे। इससे इसके सारे छिकल छलनी में ही रह जाएंगे और जूस नीचे बाउल में चला जाएगा। तो चलिए इसी तरीके से सारे जूस को हम छान लेते हैं। अब कोई भी एक पैन या कढ़ाई ले लेंगे जिसमें हमें ये मिठाई बनानी है। और अब इसमें हम कप से नापकर तीन कप जूस डाल रहे हैं। मैंने जितने अंगूर पीसे थे उसमें तीन कप ही जूस निकला है, तो हम इसमें तीन कप जूस डाल रहे हैं। और अब यहाँ पर हमारा तीन कप जूस था, तो अब हम इसमें एक कप CornFlore का डालेंगे। इस मेज़रमेंट से एकदम परफेक्ट हमारी मिठाई बनकर तैयार होगी। तो चलिए पहले जूस को और CornFlore को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। किसी भी चम्मच से या विस्कर की हेल्प से आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें ताकि इसमें लम्स ना बने और इसको चलाते रहें, क्योंकि CornFlore नीचे तले में बैठ जाता है। इसलिए जब हम इसको गैस पे भी चढ़ाएंगे तो हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। और अब देखिए दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। और अब हम इसमें कप से नापकर एक कप चीनी डालेंगे। ये वही कप है जिससे हमने जूस नापा था और CornFlore नापा था, उसी से एक कप हम इसमें चीनी डालेंगे और इसको भी थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। और अब पहले हम यहाँ पर कोई भी बर्तन या ट्रे ग्रीस कर लेंगे अच्छे से घी से, जिसमें हमको मिठाई को सेट करना है। यहाँ पर मैंने एक ये देखिए ओवल साइज की ट्रे ली है। और अब ट्रे में थोड़े से मेलन सीड्स को हम स्प्रिंकल कर देंगे और थोड़े से काजू भी हम इसमें डाल देंगे, देखिए इस तरीके से। और ऊपर से थोड़ी पिस्ता की कतरन डालेंगे। इससे हमारी मिठाई जब बनेगी ना तो बहुत ही अच्छी लगेगी देखने में। यहाँ पर आप अपनी मनपसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। तो चलिए अब हमने कढ़ाई को गैस पर रख दिया है और गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया है। और देखिए हमको इसको इसी तरीके से लगातार चलाते रहना है, क्योंकि इसमें जो अरारोट है ना, अगर हम उसको नहीं चलाते हैं तो तले में लग जाता है, इसलिए हमें इसे चलाना ज़रूरी होता है। लगातार हमें इसे चलाते रहना है बस, ताकि ये तले में ना लगे, इसलिए इसको हमें लगातार चलाते रहना है। और मीडियम फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे।
तो फ्रेंड्स, इस मौसम में मार्केट में सबसे ज़्यादा मिलने वाला फल अंगूर ही है और आजकल तो बहुत ही अंगूर मार्केट में आ रहे हैं, खट्टे भी मीठे भी, और आपके अंगूर चाहे जैसे भी हो ना, उससे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है मिठाई में। मिठाई का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। थोड़ा थोड़ा खट्टा, थोड़ा थोड़ा मीठा, बहुत ही टेंगी सा इसका टेस्ट होने वाला है। तो चलिए मिठाई में एक अच्छा सा कलर देने के लिए इसमें हम थोड़ा सा Food Colour डालने हैं ग्रीन कलर का। इससे हमारी मिठाई का कलर जो है ना बहुत ही अच्छा आने वाला है, क्योंकि जब हम अंगूर को पीसते हैं ना तो उसका कलर थोड़ा फीका हो जाता है और हम तो मिठाई बना रहे हैं ना, तो मिठाई में तो एक अच्छा सा कलर चाहिए ही। वैसे तो ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आप ना डालने चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। और हाँ, इसको लगातार चलाते रहेंगे। और अब देखिए ये थोड़ा गाढ़ी फॉर्म में आने लग गया है और हमें इसको लगातार इसी तरीके से चलाते रहना है। और ये देखिए कितना अच्छा ये बनकर तैयार हो रहा है, एकदम इसमें अभी से ही शाइनिंग आने लग गई है और इसमें उबाल भी आ गया है। ये देखिए जैसे जैसे इसमें उबाल आ रहा है वैसे वैसे ये गाढ़ा होता जा रहा है। ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से हमारा Bombay Karachi Halwa बनकर तैयार हो रहा है अंगूर का। और देखिए कलर भी कितना बढ़िया आ रहा है ना हमारे हलवे में। ये देखिए वाह क्या बात है। और हाँ, इस टाइम पर हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे जब तक ये बिल्कुल जमने वाली पोजीशन में ना आ जाए। और ये देखिए अभी से ही कितना गाढ़ा हो गया है और बहुत ही अच्छा हमारा हलवा बनकर तैयार होने वाला है। ये देखिए लगातार हम इसको इसी तरीके से चलाते रहेंगे जिससे कि ये अच्छे से पक जाए। और ये देखिए अभी से ही इसने कढ़ाई छोड़नी शुरू कर दी है। और ये देखिए कितना बढ़िया आ रहा है ना एकदम जेली के फॉर्म में। तो चलिए अब इसको चेक करके देखते हैं। और ये देखिए एक प्लेट में हमने इसको इस तरीके से रख लिया है और ये देखिए एकदम भी नीचे को नहीं गिर रहा है, एकदम जैसे हमने इसको डाला है वैसे का वैसा ही है। इसका मतलब है कि हमारी मिठाई बनकर एकदम तैयार हो गई है। तो चलिए अब हम यहाँ पर दो चम्मच देसी घी डालेंगे इसमें। इससे हमारा हलवा और भी अच्छा बनकर तैयार होगा, बहुत ही अच्छी सी इसमें एक शाइनिंग आएगी। और आप इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए लगातार चलाते हुए हम इसको मिक्स कर लेंगे। और जैसे ही हमने इसमें घी डाला है, ये देखिए हलवे ने कढ़ाई को अच्छे से छोड़ना शुरू कर दिया है। इसी तरीके से हम इसको एक मिनट और मिक्स करते हुए चला लेंगे। गैस की फ्लेम हमने लो ही रखी है। और ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी एकदम परफेक्ट मेजरमेंट से और एकदम परफेक्ट हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स आप भी इसको एक बार ज़रूर बनाएं। और हाँ, मुझे पूरा यकीन है जब भी आप इसे बनाएंगे ना और जिसे भी खिलाएंगे उसे बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। और हाँ, मैंने इसमें किसी भी फ्लेवर का यूज़ नहीं किया है क्योंकि इसमें जो अंगूर का फ्लेवर है, खट्टा मीठा टेंगी सा, बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आने वाला है। ये मेरे को नहीं लगता कि इसमें किसी फ्लेवर की ज़रूरत है, तो इसलिए मैंने तो कोई डाला नहीं है। अगर आप चाहें तो अपनी मनपसंद का कोई फ्लेवर इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर एक मिनट मिठाई को भुनते हुए हो गया है और अब ये सेट होने के लिए एकदम रेडी हो गई है। तो चलिए गैस की फ्लेम को कर देते हैं ऑफ और इसको सेट करते हैं। तो अब कढ़ाई से हम मिठाई को सीधा उस बाउल में डालेंगे जिसमें हमने ड्राई फ्रूट्स ऐड किए थे। और ये देखिए इस तरीके से हम सारी मिठाई को इसमें डाल देंगे।
और अब किसी भी स्टेपुलर की हेल्प से या किसी भी चम्मच से हम इसको ये देखिए इस तरीके से फ्लैट कर देंगे, एक साथ इसको कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से चलाते हुए हम इसको पूरा फ्लैट कर देंगे, इससे हमारी मिठाई बराबर रहेगी। और अब देखिए हम इसको दो तीन बार इस तरीके से प्रेस करेंगे जिससे कि हमारी मिठाई अच्छे से जम जाएगी। और अब इसको हम कम से कम दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए। तो चलिए रख देते हैं। और अब देखिए दो घंटे के बाद मैंने यहाँ पर मिठाई को फ्रिज से निकाल लिया है और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से हमारी मिठाई सेट हो गई है। तो चलिए अब इसको हम एक प्लेट में सर्व करते हैं। तो पहले हम कोई भी एक चाकू ले लेंगे और किनारों से देखिए इस तरीके से इसको छुड़ाएंगे और जैसे हम इसके अंदर चाकू डाल रहे हैं ये देखिए मिठाई अपने आप किनारे छोड़ रही है। और अब देखिए ट्रे के ऊपर हम एक प्लेट रखेंगे इस तरीके से और फिर मिठाई वाली ट्रे को हम खाली ट्रे के ऊपर ये देखिए इस तरीके से हम पलटा लेंगे। और अब ट्रे को हम हटा देते हैं और ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है। क्या गजब की मिठाई बनकर हमारी तैयार हुई है, एकदम परफेक्ट तरीके से सेट हुई है। बहुत ही बढ़िया हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है यहाँ पर। और कलर भी देखिए कितना बढ़िया आया है। बहुत ही कम समय में और बहुत ही बढ़िया हमारी मिठाई बनकर यहाँ पर तैयार हुई है। जब आप इस तरीके से मिठाई अपने घर पर बनाएंगे ना तो यकीन मानिए हलवाई भी फेल हो जाएंगे। तो चलिए अब हम इसको आपको काट कर भी दिखा देते हैं। ये देखिए कितने अच्छी तरीके से ये कट रही है, लग रही है ना एकदम बढ़िया और बहुत ही आसानी के साथ ये कट रही है। और ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी मिठाई बनी है। ये देखिए एकदम अंदर से भी एकदम परफेक्ट और बाहर से भी एकदम परफेक्ट। ये देखिए तो है ना एकदम Bombay Karachi Halwa के जैसी, एकदम सेम वही टेक्सचर, वही सॉफ्टनेस, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, एकदम मुंह में जाकर घुल जाने वाली मिठाई हमारी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी आज की बनाई रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और जो चैनल पर नए आए हों वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोज आप तक पहुंच सकें। Thank you.